studyiq ias, अब तैयारी हुई affordable।
Hello everyone, I welcome you all to the StudyIQ education platform. तो सरकार ने आधार के लिए एनरोल करने का और उसको अपडेट कराने का, जैसे आप लोगों को चेंज कराना होता है अपना नाम, अपना एड्रेस, कहीं को डेट ऑफ बर्थ चेंज करानी है, है ना, तो उसके लिए कुछ अहम बदलाव करें, वो सभी बदलाव जानेंगे आज की क्लास में। I will tell you the exact कि भाई कौन सा फॉर्म नंबर आपको भरना है किस बदलाव के लिए। हम ये भी डिस्कस करेंगे कि भाई अगर आप NRI हो और आपके पास भारत का प्रूफ है तो आप कैसे आधार के लिए रजिस्टर करा सकते हो। अगर आप NRI हो तो आपका एड्रेस प्रूफ बाहर का है, फिर आपके लिए क्या प्रोसीजर रहेगा। अगर आपको अपने बच्चों के लिए आधार रजिस्टर कराना है और आपके बच्चों की एज 5 से 18 साल तक है तब कैसे कराओगे, 5 साल से कम है तब कैसे कराओगे, और आप अपना आधार कैंसिल कैसे करा सकते हो। ठीक है, तो ये सब जानेंगे आज की क्लास में। सबसे पहले अगर बात करें तो आपको दो बातों की जानकारी अहम होनी चाहिए। सबसे पहले कि आधार में जो डेटा होता है ना हमारा, वो दो तरीकों में स्टोर होता है। एक होता है अपना CIDR, ठीक है, जो आपकी आधार की सेंट्रल डिपॉजिटरी है, जिसमें आपका थंब, मतलब थंब प्रिंट्स हो गए, बायोमेट्रिक्स हो गए, डेमोग्राफिक डेटा, ये सब यहीं पे स्टोर होता है। ठीक है, ये डेटा आप सरकार को एक बार दे दोगे, ये लाइफ लॉन्ग डेटा रहेगा आपका वहां पे। दूसरा होता है आधार मेटा डाटा, मतलब आपने आधार रजिस्टर करा, उस आधार से आप जो भी ट्रांजैक्शंस कराते हो, मतलब आप जितने, लेट से एग्जाम्पल के तौर पे आप उस आधार से कोई भी गवर्नमेंट स्कीम का लाभ लेते हो, वो सब डेटा स्टोर होता है आधार मेटा डेटा में। आधार मेटा डेटा सरकार 6 महीनों से ज्यादा नहीं रख सकती, लेकिन ये डाटा हमेशा के लिए रहता है। ठीक है, इस डाटा में अगर आपको आज से पहले, इन रूल्स के पहले अगर चेंज कराना होता था तो आप इन रूल्स में या तो ऑफलाइन जाके चेंज करा सकते थे, मतलब सेंटर में जाके, या फिर आपको ऑनलाइन चेंज कराना पड़ता था। लेकिन दिक्कत क्या थी, ऑनलाइन सिर्फ चेंज आप एड्रेस करवा सकते थे, बाकी कुछ भी अगर आपको अपना डेट ऑफ बर्थ, अपना नाम के स्पेलिंग चेंज कराने, फादर नेम चेंज कराना है, कुछ भी चेंज कराना है, तो आपको उसके लिए ऑफलाइन सेंटर ही विजिट करना पड़ता था। लेकिन अब से सरकार ने जो रूल में बदलाव आए हैं, आपको कुछ भी अपना बायोमेट्रिक वाला छोड़ के डेमोग्राफिक डेटा कोई भी चेंज कराना है, आप ऑनलाइन भी करा सकते हो। आप इनकी मोबाइल ऐप, याद रखेगा ये मोबाइल ऐप है एम आधार, और भी बहुत होंगी, they are fake. M Aadhaar app है ना, इज द ओरिजिनल एप्लीकेशन. आप इस एप्लीकेशन पे जाइए, यहां जाके चेंज करा सकते हो। और तीसरा फिर ऑफलाइन का विकल्प तो आपके पास है ही, ठीक है। अगली बात पे बढ़े कि भाई अगर आप लोगों को आधार के लिए रजिस्टर करवाना है या आपको आधार में अपडेट करवाना है, करवाना तो हमने जान लिया, ऑनलाइन और ऐप पे भी हो सकता है, लेकिन होगा कैसे, ठीक है। Now we have to look at that. तो अभी अगर हम बात करें, अगर आपको आधार के लिए रजिस्टर करना है तो आपको फॉर्म नंबर 1 भरना होगा। तकरीबन 9 तरीके के फॉर्म है, तो आपको फॉर्म नंबर 1 मांगना है जाके ऑफलाइन में या ऑनलाइन अगर आपको मिलता है तो, ठीक है। उस फॉर्म नंबर में, जैसे फॉर्म नंबर मान लीजिए यही है, वो फॉर्म नंबर 1 मैंने लगा दिया है आपके लिए नीचे। तो फॉर्म नंबर 1 में दो तरह के व्यक्ति होते हैं, ठीक है। अगर आप भारत के रेजिडेंट हो या आप भारत के नॉन रेजिडेंट हो, मतलब NRI कैटेगरी है, लेकिन आपका जो प्रूफ ऑफ एड्रेस है, है ना, एड्रेस प्रूफ है, वो इंडिया का ही है, ठीक है। प्लस आप 18 साल से ऊपर वाली उम्र में आधार रजिस्टर कराना चाहते हो तो आपके लिए फॉर्म नंबर एक है, ठीक है। इसमें प्रॉब्लम आएगी कि भाई अगर हमें ये तो हो गया एड्रेस, मतलब सब कुछ, मतलब आधार रजिस्टर कराने के लिए। अगर आपको आधार अपना अपडेट कराना है तो उसके लिए दो प्रावधान है ना। आधार अपडेट कराने के लिए सबसे पहले तो जो भी चीज आप उसमें अपडेट कराना चाहते हो आपके पास उसका डॉक्यूमेंट होना चाहिए, आप उसके डॉक्यूमेंट साथ में लेके जाओ, है ना। अगर मान लीजिए आपको डेट ऑफ बर्थ चेंज करानी है तो बर्थ सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए। फिर यह बात आती है कि भाई हमारे पास मान लीजिए उसका प्रूफ नहीं है जो भी हम चीज चेंज कराना चाहते हैं। फिर अब इसके लिए नया जो चेंज आया वो प्रावधान ये है कि एक कॉन्सेप्ट रखा गया है एच ओ एफ का, ठीक है। हमारे पास एच ओ एफ का प्रावधान है। एच ओ एफ मतलब हेड ऑफ द फैमिली। तो जो भी आपकी फैमिली का हेड है आपको सबसे पहले उसका आधार कार्ड अपने साथ लेके जाना है, और जो फिर आपका फॉर्म नंबर एक है उसके नीचे एक दस्तखत करवाने हैं अपने हेड ऑफ द फैमिली पे। तो अगर आपके पास डॉक्यूमेंट नहीं है तो आप हेड ऑफ द फैमिली का आधार कार्ड और उनके सिग्नेचर फॉर्म नंबर एक पे करवा के जो भी चेंज करवाना है वो लेके जा सकते हो और आपका चेंज करा जाएगा फॉर्म नंबर एक के अंदर ही। एम आई वेरी क्लियर? और यही चीज लिखी गई है इसमें कि हेड ऑफ फैमिली लेके जाओ, उस पे फॉर्म नंबर एक पे दस्तखत करवाइए अगर आपके पास डॉक्यूमेंट नहीं है तो। क्लियर है जी बात। अगली बात आती है आपकी एज की, ठीक है। तो एज रिलेटेड बेसिकली दोनों फैक्टर आ जाएंगे। आपको रजिस्ट्रेशन के टाइम एज का कोई प्रॉब्लम है या आपको एज अपडेट करानी है, तो उसके लिए दो प्रावधान रखे गए हैं। पहला प्रावधान आपको दिया गया है कि भाई अगर आपके पास अपनी आयु प्रूव करने के लिए डॉक्यूमेंट है, मतलब आपको अपडेट करवानी है या पहली बार दर्ज करानी है, अगर आपके पास डेट ऑफ बर्थ का सर्टिफिकेट है आपका ऑलरेडी, तो बेसिकली आपको वो बर्थ सर्टिफिकेट अपना साथ में लगाना है जो मैंने आपको ये दिखाए हैं, ठीक है, और आपका उस हिसाब से डेट ऑफ बर्थ अपडेट कर दिया जाएगा। क्लियर? लेकिन अगर आपके पास डॉक्यूमेंट नहीं है और आप पहली बार रजिस्टर करवाने जा रहे हो, है ना, तो आपकी एज तो कुछ ना कुछ लगेगी। इस केस में आपकी सेल्फ डिक्लेरेशन के बिहाफ के ऊपर भी आपकी एज इसमें डाल दी जाएगी, लेकिन उसमें एक प्रॉब्लम आएगी। मान लीजिए आपने बताया कि भाई मेरे पास बर्थ सर्टिफिकेट नहीं है, मुझे सेल्फ डिक्लेरेशन करवानी है और मेरी उम्र है लेट से एक जनवरी उन्नीस सौ बानवे, तो आप ये डेट तो दे दोगे, लेकिन फाइनल जब आपका आधार कार्ड प्रिंट होके आएगा, अगर आपके पास बर्थ सर्टिफिकेट नहीं है, उसमें सिर्फ आपका ये साल आएगा उन्नीस सौ बानवे का। अगर आपको ये पूरी डेट ऑफ बर्थ चाहिए फिर आपका डेट ऑफ बर्थ सर्टिफिकेट लगेगा, जिसके अंदर जो आधार आपका प्रिंट होके आएगा उसमें एक जनवरी उन्नीस सौ बानवे पूरी डेट प्रिंट होके आएगी। Am I very clear on this? चलिए उसके बाद जानते हैं कि भाई जो भी अपने NRIs हैं उनके लिए क्या प्रावधान वगैरह हैं, लेकिन जानने से पहले अगर आप लोग 2024 के प्रीलिम की तैयारी कर रहे हो तो we have this disciplined based test series for you. इसका बैच नंबर टू लॉन्च हो गया है। वैसे ये आठ हज़ार रुपए की है, लेकिन अभी if you apply the code GSLIVE तो आपको ये तीन हज़ार दो सौ निन्यानवे रुपए में मिलेगी। इसमें आपको पिछहत्तर पार्ट लेंथ टेस्ट मिलेंगे और उसके बाद सोलह फुल लेंथ टेस्ट मिलेंगे, राइट। अगर आपको टेस्ट सीरीज के साथ साथ क्लासेस भी चाहिए जिसमें आपका कॉम्प्रिहेंसिवली सारा सिलेबस कवर कराया जाएगा, लाइव क्लासेस चलेंगी आपकी, बाईस जनवरी से ये बैच शुरू हो रहा है, तो you can subscribe to S I P plus twenty twenty four program. Teachers आपके साथ हमेशा रहेंगे लाइव सपोर्ट के ऊपर, राइट। आप साथ में क्वेश्चंस भी पूछ सकते हो, टेस्ट होगा, टेस्ट का एनालिसिस होगा, क्या कमियां हैं आपको पता चलती रहेंगी साथ में। इसका प्राइस है eleven thousand four ninety nine, but अभी it is on discount for five thousand nine hundred ninety nine only, ठीक है। अगर आप व्यक्ति हो कि भाई मुझे दो सौ दो हज़ार पच्चीस वाला अटेम्प्ट लिखना है, है ना, तो then this is the course for you. Study I Q का GS foundation P two I course. इसमें आपको प्रीलिम से लेके इंटरव्यू तक की पूरी तैयारी कराई जाएगी। आपको बुक्स का सेट मिलेगा, आपकी लाइव फाउंडेशन क्लासेस होंगी, उनका रिकॉर्डेड वर्जन भी रहेगा, आपको इसी में टेस्ट सीरीज भी मिलेगी, मेंस आंसर राइटिंग भी मिलेगी। उसके बाद जो टू है यहाँ पे, इसमें this means mains residential program. अगर आप इस मतलब प्रोग्राम का हिस्सा हो और आप अपना प्री क्लियर कर लेते हो तो स्टडी आई क्यू आपको अपने खर्चे के ऊपर दिल्ली बुलाएगा, आपका लॉजिंग, अकोमोडेशन, खाना पीना सब study I Q will take care of that. And आपके साथ साढ़े तीन महीने के लिए मेंटर्स रहेंगे जो आपको रिगरस आंसर राइटिंग प्रैक्टिस कराएंगे। एंड जो आई वाला पार्ट है, I part stands for interview guidance program. तो इंटरव्यू में जो मेन एक चीज इंपॉर्टेंट रोल रखती है वो है डैफ, डिटेल्ड एनालिसिस फॉर्म, जिसके बेसिस के ऊपर आपको क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो वो कैसे भरना है, जो सीनियर रिटायर्ड एक्स ब्यूरोक्रेट्स हैं, है ना, वो आपको बताएंगे कि डैफ क्या भरो, क्या क्वेश्चन इससे एक्सपेक्ट कर सकते हो और कैसे आपको इनका जवाब देना है, ठीक है। So this course is for seventy thousand rupees, right. If you have like if you want to avail it now, this is available at discounted prices तेईस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए। तीनों लैंग्वेजेस में है ये, इंग्लिश में भी है, हिंदी में भी है और इंग्लिश में भी है। और डिस्काउंट के लिए आप चेकआउट करते टाइम कोड लगा सकते हो G S live. And this is the S I P offline, जहां पे मैं आपको सारे सब्जेक्ट पढ़ा रहा हूं, तो आप ये भी ले सकते हो, जिसका लाइव और ऑनलाइन एक्सेस भी है। एंड लास्टली अगर आपको कोई भी डाउट है किसी चीज के रिलेटेड, आपको अगर इसका पीडीएफ भी चाहिए रूल्स अच्छे से पढ़ने के लिए, तो मैं अपने इस टेलीग्राम चैनल पे डाल दूंगा। The name is G S underscore Gill U P S C, ठीक है जी। अगर आपको मेरे साथ कोई पर्सनल बात करनी है किसी भी मुद्दे पे लेके, तैयारी को लेके, इस वीडियो को लेके, तो आप मुझे personally G S underscore Gill zero seven, दोनों टेलीग्राम और इंस्टाग्राम पे यही आईडी है, मेरे साथ कॉन्टेक्ट कर सकते हो, ठीक है जी। आगे बढ़ते हैं फॉर्म नंबर दो। फॉर्म नंबर दो है जी अपना एनआरआईज के लिए, लेकिन कौन से एनआरआईज? जिनके पास भारत का एड्रेस प्रूफ है, ठीक है। अगर आप NRI हो लेकिन आपका स्टिल जो एड्रेस का प्रूफ है वो इंडिया में ही है, फिर आप फॉर्म नंबर दो भर के अपने लिए आधार रजिस्टर कर सकते हो। लेकिन इसके लिए आपको तीन बेसिकली रिक्वायरमेंट्स हैं। सबसे पहले आपको अपनी ईमेल आईडी देनी होगी, you have to give your email ID, वो नेसेसरी है।
दूसरा, आपको अपना नंबर देना होगा, मोबाइल नंबर। लेकिन इसमें शर्त यह रखी गई है कि भाई अगर आपका नंबर बाहर का है, बाहरले देश का नंबर है और वो आप UIDAI को देते हो, तो आपको फिर भाई हम एसएमएस सर्विस प्रोवाइड नहीं करेंगे कि भाई कोई भी अपडेट अगर आता है तो एसएमएस सर्विस नहीं मिलेगी, राइट। एंड तीसरा रखा गया कि भाई आपको अपना आईडी प्रूफ देना है और वो आईडी प्रूफ आपका पासपोर्ट होगा। तो अगर आप NRI हो और आपका भारत का एड्रेस है तो आप फॉर्म नंबर दो भर के इन तीन डॉक्यूमेंट्स के साथ, इन तीन कंडीशंस के साथ अपना आधार रजिस्टर करवा सकते हो, ठीक है। चलिए अगली कैटेगरी की बात करें तो बच्चों के लिए है, ठीक है। सबसे पहले आता है बच्चों के लिए फॉर्म नंबर तीन। अगर मान लीजिए आपको अपने बच्चों का आधार रजिस्टर करवाना है और आप दो कैटेगरीज में आते हो, या तो आप भारत के ही रेजिडेंट हो, नागरिक हो, नागरिक नहीं रेजिडेंट बेसिकली, या आप NRI हो, ठीक है, और NRI होते हुए आपका जो एड्रेस प्रूफ है वो इंडिया का है, ठीक है, तब आप अपने बच्चे जिनकी आयु पांच से अठारह साल तक अगर है और उनका आधार लेना चाहते हो तो फॉर्म नंबर तीन भर के आधार कार्ड ले सकते हो, ठीक है। उसके बाद अगर बात करें, अगर आप NRI हो लेकिन आपका जो एड्रेस है वो भारत का नहीं है, इंडिया का एड्रेस नहीं है, और आप अपने पांच से साढ़े अठारह साल वाले बच्चे की आधार लेना चाहते हो, तब आपको फॉर्म नंबर चार भरना होगा, ठीक है। अगर आप फिर से भारत के ही रेजिडेंट हो और या आप NRI हो जिसका एड्रेस इंडिया में ही है, ठीक है, अगर आपको अपने पांच साल से कम आयु वाले बच्चे का आधार रजिस्टर कराना है तो आपको फॉर्म नंबर पांच भरना होगा, ठीक है, फाइव इयर्स लेस। और इसको बच्चे को कौन सा आधार मिलेगा? इस वाले बच्चे का Aadhaar is called as blue Aadhaar, ठीक है जी। चलिए उसके बाद अगर आप NRI हो और आपका आधार का, सॉरी, जो आपका एड्रेस है वो भारत से बाहर का है और आपको अपने पांच साल से कम आयु वाले बच्चे के लिए आधार रजिस्टर करना है तो आप भरोगे जी फॉर्म नंबर छह, और अब से आप ये ऑनलाइन भी भर सकते हो, मोबाइल ऐप एम आधार से भी भर सकते हो, ठीक है जी। तो ये होगी बच्चों की बात। मूविंग फॉरवर्ड, अगर <clears throat> basically these are the rules for foreign national, अगर आप फॉरेन नेशनल हो, not for children, foreign national, तो फॉरेन नेशनल के लिए आपके लिए है फॉर्म नंबर सात, ठीक है। अगर आप फॉरेन नेशनल हो और 18 साल की उम्र से ऊपर हो और आप चाहते हो कि भाई मेरे पास भारत का आधार कार्ड हो, then what you have to do, आपको आधार कार्ड के लिए रजिस्टर करना है, लेकिन रजिस्टर करते टाइम जो आपके डॉक्यूमेंट प्रूफ लगेंगे वो मैं आपको बता देता हूं। आपको सबसे पहले अपना फॉरेन का पासपोर्ट देना है, या अपना ओसीआई कार्ड देना है, या अपना valid long term Indian visa देना है। इनमें से कोई भी अगर आपके पास चारों में से एक है, आप एक सबमिट कर सकते हो, और आपको मैंडेटरीली अपनी ईमेल आईडी देनी है साथ में, एंड then आप फॉर्म नंबर सात के अंदर फॉरेन नेशनल्स भी भारत का आधार कार्ड ले सकते हैं, ठीक है।
उसके बाद आता है जी फॉर्म नंबर आठ, ठीक है। ये बेसिकली है कि भाई अगर आप रेजिडेंट फॉरेन नेशनल हो और आपकी जो उम्र है वो 18 साल से कम है, तब आपको फॉर्म नंबर आठ भरना है। मतलब सात और आठ में सिर्फ एक ही फर्क है, कंडीशन सारी सेम रहेंगी। 18 साल से ऊपर हो फॉर्म नंबर सात, 18 साल से नीचे हो फॉर्म नंबर आठ, ठीक है जी। मूविंग फॉरवर्ड फॉर्म नंबर नौ, अगर आपको लगता है कि भाई आपने मान लीजिए आज आपके मम्मा पापा, आप 18 साल से नीचे हो या 5 साल से नीचे हो, आपके मम्मा पापा ने अपना आपका आधार कार्ड रजिस्टर करा दिया, कल को आप 18 साल की उम्र से ऊपर जाते हो, आपको लगता है कि भाई मुझे आधार में नहीं आना था, मेरे मम्मा पापा ने कराया, मेरी तो चॉइस ही नहीं थी ये, फिर आप यूआईडीएआई में फॉर्म नंबर नौ भर के, ठीक है, आधार को कैंसिल करवा सकते हो। तो कैंसलेशन के लिए फॉर्म नंबर नौ है आपके पास। क्लियर हो गई जी बात। Moving forward to the last, अगर आपको अपने डॉक्यूमेंट्स अपडेट करने हैं, है ना, तो उसके लिए प्रेजेंट रूल्स में जो कंडीशन आई है वो ये है कि भाई आप अपना जो भी अपडेशन है मोबाइल से कर सकते हो। मोबाइल के लिए प्लीज ऐप याद रखिएगा, नाम है उसका एम आधार, ठीक है, तो आप इससे करवा सकते हो, या आप ऑनलाइन जाके भी अभी कोई भी अपना डेमोग्राफिक इंफॉर्मेशन अपलोड करवा सकते हो, जैसे आपका नाम, पता, एज, डेट ऑफ बर्थ, कुछ भी। एंड प्लस आप ऑफलाइन विजिट करके भी करा सकते हो। ऑफलाइन के मैंने आपको साथ साथ फॉर्म नंबर बता दिए, ठीक है। लेकिन ये बोलता है कि भाई आपने एक बार अगर जो सीआईडीआर में इंफॉर्मेशन दे दी तो 10 साल बाद अगर आपका मन चाहे तो आप उस इंफॉर्मेशन को अपडेट भी करवा सकते हो, ठीक है। आपका एड्रेस कोई अपडेट करवाना है, कुछ भी अपडेट करवाना है, you may update after completion of ten years, ठीक है जी। एंड लास्टली वही बात कि अपडेशन ऑफ आधार ये बेसिकली ऑनलाइन भी हो सकता है, मोबाइल ऐप पे भी हो सकता है और वेबसाइट पे भी आप जाके करवा सकते हो, और सेंटर में तो चलो हो ही जाएगा। तो ये थे जी रूल्स। आई होप आपको <clears throat> चीजें समझ में आई होंगी बेहतर तरीके से कि भाई आधार के लिए रजिस्टर कैसे करवाना है, फॉर्म नंबर एक किस लिए है, अपडेशन करानी है, और उसके बाद अगर डॉक्यूमेंट नहीं है तो किसके सिग्नेचर लगेंगे, किस वाले फॉर्म नंबर के ऊपर करवाने हैं। You I I hope you all are clear with it. तो इसी से ही एक यूपीएससी का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी सॉल्व कर लेते हैं, ठीक है। पहला स्टेटमेंट यूपीएससी देता है कि भाई <clears throat> Aadhaar meta data can not be stored for more than three months. नहीं यार, थ्री मंथ्स तो नहीं था, सीआईडीआर वाला डेटा तो वो सारी जिंदगी के लिए रखेंगे, और मेटा डाटा जिससे ट्रांजैक्शंस का पता चलता है वो तो छह महीने के लिए रखेंगे। तो पहला गलत हो गया जी, ये भी गलत है, ये भी गलत है। अब या तो तीसरी स्टेटमेंट सही है या दूसरी और चौथी। तीसरी में पूछ रहा है Aadhaar is mandatory for obtaining insurance product. नहीं यार, इंश्योरेंस हम खरीदते हैं, आधार इज नॉट मैंडेटरी, ठीक है। अगर आपको इसके ऊपर भी वीडियो चाहिए कि भाई किस किस चीज के लिए आधार देना हमें अनिवार्य है, क्योंकि वो तो लोग तो सब सबसे के लिए मांगते हैं, मोबाइल के लिए भी मांगते हैं, है ना, बैंक अकाउंट खोलने के लिए भी मांगते हैं। बैंक अकाउंट खोलने के लिए आधार अनिवार्य नहीं है, याद रखना मेरी बात।
पैन और आधार का लिंकेज इज इंपॉर्टेंट। आपको बैंक में खाता खुलवाना है, कोई आपसे आधार मांगता है, आप मना कर सकते हो, डेफिनेटली कर सकते हो, नहीं जरूरी बिल्कुल भी, ठीक है। अगर आपको इसके ऊपर भी वीडियो चाहिए कि भाई किसके लिए आधार जरूरी है किसके लिए नहीं, तो आप नीचे कमेंट्स करेगा, I will make a video on that also, ठीक है जी। तो Aadhaar is mandatory for obtaining insurance products, बिल्कुल नहीं, गलत बात है। तो दूसरा और चौथा पॉइंट वाज सही। ऐसे आप लोग यूपीएससी की तैयारी कर सकते हो। This is how easy UPSC is, ठीक है। So thank you so much, see you guys, I hope you like the information, share the video ताकि सबके साथ, अ, जो इन्फॉर्मेशन है वो पहुंच सके। See you guys in the next one, thank you so much.
studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।